Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं हाइपोकैलेमिया के बारे में। तो इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कशन कर रखा है हाइपरकैलेमिया के ऊपर। हाइपरकैलेमिया में क्या था कि हमारे शरीर में पोटेशियम का लेवल पाँच इक्विवेलेंट पर लीटर से ज़्यादा हो जा रहा था। यहाँ पे क्या है कि नॉर्मल वैल्यू क्या दे रखा है तो 3.5 टू 4.5 एम इक्विवेलेंट पर लीटर। तो इसका मतलब है कि अगर 3.5 से कम हो जाता है पोटेशियम लेवल तो इसे हम लोग हाइपोकैलेमिया कहेंगे। तो मेनली एक लाइन में इसका डेफिनेशन समझें तो जब हमारे ब्लड में पोटेशियम की कमी हो जाती है, यानी पोटेशियम का जो लेवल है वो कम हो जाता है और इसी को कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाना। तो इसी कंडीशन को कहते हैं क्या, तो हाइपोकैलेमिया, यानी हमारे शरीर में पोटेशियम का लेवल कम हो जाता है, पोटेशियम की कमी हो जाती है। नॉर्मल रेंज याद कर लीजिए 3.5 टू 4.5 एम इक्विवेलेंट पर लीटर है। अलग अलग बुक में अलग अलग मिलेगा। एक नॉर्मल याद रखिए कि 3.5 से लेके 5.2 M equivalent per litre normal value है। नेक्स्ट है, क्या कारण है जिसके कारण पोटेशियम का जो लेवल है वो हमारे शरीर में कम हो जाता है। पहला है कि अगर किसी को बहुत ज़्यादा उल्टियाँ हो रही हैं तो उनके शरीर में पोटेशियम की कमी हो सकती है। अगर किसी को किडनी की बीमारी है तो उन्हें भी पोटेशियम की कमी हो सकती है। अब नेक्स्ट है हमारा डायरिया। डायरिया का मतलब बार बार अगर आपको वॉशरूम जाने की नीड हो रही है, बार बार आपको जो है लेटरिन लग रहा है, लूज मोशन हो रखा है, पेट खराब है, तो उस कंडीशन में भी पोटेशियम की कमी हो सकती है। अगर आप जो है सेल्फ इंड्यूस्ड वॉमिटिंग, यानी कि आप खुद से ही नहीं होता कि उंगली गले में डाल के या फिर अजीब तरीके से करके उल्टी करवा रहे हैं ताकि जो भी खाया पिया है वो निकल जाए मुंह के थ्रू, तो उस तरीके का अगर आप सेल्फ इंड्यूस कर रहे हैं उल्टियाँ करने के लिए तो उसके कारण भी पोटेशियम की कमी हो सकती है, क्योंकि उसके चलते आपको वॉमिटिंग होगा, उल्टियाँ होंगी। अगर आप जो है बहुत ही कम कैलोरी वाली डाइट ले रहे हैं तो इसके कारण भी पोटेशियम की कमी हो सकती है। अगर आप बहुत ज़्यादा शराब पी रहे हैं, शराबी बन गए हैं, तो शराब लेने के कारण या अल्कोहल ज़्यादा लेने के कारण भी पोटेशियम की कमी शरीर में हो सकती है। अगर आप अपनी डाइट में पोटेशियम कम मात्रा में ले रहे हैं तो उसके कारण भी पोटेशियम की कमी हो सकती है शरीर में। कुछ ड्रग्स हैं जिसमें लैक्सेटिव हैं, डायूरेटिक्स हैं, सिस्प्लैटिन है, लीवोडोपा हैं, ये सारी कुछ मेडिसिन्स की हैं लिस्ट हमारे यहाँ। तो वो सब अगर आप चेक करेंगे कि डायूरेटिक्स में क्या आते हैं, लैक्सेटिव में क्या आते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि ये सारी दवाइयाँ लेने पे शरीर में पोटेशियम की कमी हो जाती है और और जैसे सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम और सारी चीज़ों की भी कमी हो सकती है, लेकिन हम लोग इस वीडियो में मेनली पोटेशियम पे बात कर रहे हैं। तो इसमें मेनली क्या होता है कि अगर आप ये सारी दवाइयाँ लेते हैं तो शरीर में पोटेशियम की कमी हो सकती है। तो इसी को क्या कहते हैं एक वर्ड में कि इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाएगा अगर ये सारी दवाइयाँ लेंगे तो। और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस में क्या क्या आएंगे, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम और सारे भी इलेक्ट्रोलाइट्स आते हैं। तो मेनली पोटेशियम की कमी को क्या कहेंगे, तो Hypokalemia:Low Potassium Level in detail कहेंगे। इस वर्ड को आप याद रखिए। तो ये सारी चीज़ें अब आपको याद हो गई। तो मेन डायूरेटिक्स में क्या था आपका, तो लेसिक्स था, उसको तो भूलना ही नहीं है आपको। फिर हमारा जो है लैक्सेटिव वगैरह होता है, तो ये सारी दवाइयाँ कब देते हैं, जब किसी को जो कॉन्स्टिपेशन हो रखा है तो कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट करने के लिए मेडिसिन दिया जा रहा है, तो उस कंडीशन में भी जो है पोटेशियम का लेवल इम्बैलेंस हो सकता है। नेक्स्ट, अगर किसी के शरीर में पोटेशियम कम हो गया है तो क्या लक्षण आएंगे, साइन एंड सिम्टम्स क्या होंगे, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस क्या होंगे। तो माइल्जिया होगा, यानी मांसपेशियों में दर्द होगा, मसल पेन होगा, ठीक है, मसल क्रैम्प्स होगा, यानी जिसको आप कहते हैं पीड़ी होता है, यानी कि अचानक से मसल्स में आपको बहुत ही दर्द होगा, जैसे कुछ जकड़ रहा है तो मसल क्रैम्प्स हो सकते हैं। फ्लैसिड पैरालिसिस, कुछ समय के लिए लगेगा कि एकदम जान ही नहीं आपके हाथ में, पैर में या फिर किसी भी हिस्से में, तो कुछ समय के लिए पैरालिसिस हो सकता है। मांसपेशियां कमज़ोर पड़ सकती हैं, यानी मसल वीकनेस हो सकता है। रेस्पिरेटरी डिप्रेशन, सांस लेने में तकलीफ हो सकती है। बीपी यानी आपका जो रक्तचाप है, ब्लड प्रेशर है, वो भी बढ़ सकता है। आपके जो भी स्केलेटल मसल्स हैं, यानी जो भी मांसपेशियां हैं, वो सही से काम नहीं करेंगी अगर आपके शरीर में पोटेशियम की कमी हो जाएगी तो। और भी सारी दिक्कतें होती हैं, जैसे थकान सा महसूस होना, सिर में दर्द होना, बॉडी में जो है अच्छे से आपका जो भी दैनिक जो दिनचर्या होता है वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, आपका पेट नहीं साफ हो पाएगा। तो बहुत सारी दिक्कतें हो जाती हैं अगर शरीर में इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हुए तो। तो मेनली ये सारे साइन एंड सिम्टम्स थे। अब हम लोग जानेंगे कि किसी के शरीर में अगर पोटेशियम की कमी हो जाती है तो उनको ट्रीट कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपका क्या है कि किस कारण पोटेशियम की कमी हो रही है शरीर में, उस कारण का पता लगाना है और उसका इलाज करना है। तो हमने पहले ही पढ़ा था कि किस कारण से शरीर में पोटेशियम की कमी हो जाती है। तो उन कारणों में सबसे जो कॉमन या सामान्य है वो है उल्टियाँ होना, वॉमिटिंग होना, लूज मोशन हो जाना जिसे कह सकते हैं पेट खराब होना, डायरिया हो जाना। तो उस कंडीशन में पोटेशियम की कमी हो जाएगी। और कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जिसको लेने के बाद शरीर में पोटेशियम का लेवल कम हो जाता है। उन दवाइयों में डायूरेटिक्स है जिसमें लेसिक्स आप कह सकते हैं। फिर है लैक्सेटिव यानी कि कॉन्स्टिपेशन के लिए दी जाने वाली दवाइयाँ, कुछ सिस्प्लैटिन, लीवोटोबा जैसी मेडिसिन है, सॉरी लीवोडोपा जैसी मेडिसिन्स हैं, तो ये सारी मेडिसिन लेने से शरीर में पोटेशियम की कमी हो जाती है। तो सबसे पहले ये सारी दवाइयों को बंद करना है या फिर इसकी जगह दूसरी दवाइयों को रिप्लेस कर देना है। फिर है कि उल्टियाँ हो रही हैं तो उसको मैनेज करने के लिए दवाई लीजिए। लूज मोशन हो रखा है, यानी पेट खराब हो रखा है तो उसके लिए दवाई लीजिए। कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिसमें किडनी की, एड्रीनल ग्लैंड की बीमारी है। कभी कभी होता है कि किडनी काम ही नहीं करता अच्छे से और उसके ऊपर होता है एड्रीनल ग्लैंड, वो कभी कभी क्या करता है कि बहुत ज़्यादा हार्मोन सिक्रेट करने लगता है, तो जिसे कि कसिंग सिंड्रोम कहते हैं। और भी कुछ कारण है जैसे कि अपने डाइट में कम पोटेशियम लेना, कम कैलोरीज लेना, ज़्यादा शराब पीना। तो आप शराब लेना कम कर दीजिए, पूरी तरह से बंद कर दीजिए, तभी तो आपका पोटेशियम लेवल मैनेज होगा। आप अपने डाइट में पोटेशियम को लीजिए। जब आप पोटेशियम से भरपूर खाने को खाइएगा, जिसमें आपका हरी सब्जियां हैं, टमाटर हैं, नारियल पानी है, केला है, खट्टे फल हैं, खट्टी सब्जियां हैं, अगर आप ये सारी चीज़ें लेते हैं तो पक्का हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कहा जा सकता है कि आपके शरीर में पोटेशियम की कमी तो दूर हो जाएगी, पोटेशियम लेवल मैनेज हो जाएगा। अब Hypokalemia:Low Potassium Level अगर बहुत सीवियर है तो आईवी फ्लूइड के थ्रू, यानी कहते हैं ना कि पानी चढ़ाना है, ग्लूकोज चढ़ाने की ज़रूरत है, तो फिर शरीर में आईवी फ्लूइड के थ्रू पोटेशियम जो है चढ़ाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये छोटा सा वीडियो आप लोग के लिए I hope helpful हुआ होगा। और एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन आते हैं फाइव मार्क्स में, तो आप लोग इन सब पॉइंट्स को अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए और अच्छे से पढ़ लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। और हाँ हाँ एक और बात, आप लोग कमेंट करना और फीडबैक देना तो नहीं भूलिएगा। और चैनल पे नए हैं तो अभी ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स मिलती रहें। तो thank you, bye, take care.